हाय फ्रेंड्स, आप सब लोग कैसे हैं। आज मैं m20 Samsung का मॉडल है। अभी जो नया मॉडल जितने भी सारे हैं वो सारे डेड होते हो जा रहे हैं, अचानक डेड होना। तो उसका मेन रीज़न है वो मोबाइल शॉर्ट हो जाना, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आज आपको डेड तो रिपेयर हो जाएगा, बट शॉर्ट जो होती है उसको कटाना मतलब कट करना कैसे सिखाऊंगा, थोड़ा सा अच्छी तरह से देख लीजिए। इसमें बैटरी कनेक्ट में शॉर्ट शो नहीं करेगा। इसमें क्या करना है, बैटरी का जो कनेक्शन, वोल्टेज वाला कनेक्शन मतलब प्लस वाला कनेक्शन, वो जहाँ पर भी होगा वहाँ से आपको शॉर्ट चेक करना है। तो बैटरी कनेक्टर में तो शो नहीं करेगा, तो मैंने नेटवर्क का ढक्कन खोल के मैंने चेक कर रहा था तो उसमें शॉर्ट दिखाई दिया। उसमें अभी जो सैमसंग का 99% जो नया जितने भी सारे मॉडल है सारे के सारे 2G IC short हो जा रहा है। तो इसलिए मैंने सोचा कि इसे भी दिखाया जा सकता है। तो थोड़ा कुछ काम समथिंग करके रखा हूँ, मतलब जिस तरह मोबाइल खोल के रखना, ढक्कन खोल के रखना और शॉर्ट को आइडेंटिफाई करना, ये सारे कुछ थोड़ा कुछ करके रखा हूँ, जैसे कि आपको थोड़ा शॉर्ट टाइम में पता चले, ज़्यादा टाइम ना लगे। तो एक मोबाइल रिपेयरिंग करने के लिए आप लोगों को शायद पता होगा, एक मोबाइल रिपेयरिंग करने के लिए आधा से एक घंटा भी लग सकता है, उससे भी ज़्यादा भी लग सकता है, ठीक है। तो इतना छोटा वीडियो में कैसे हो सकता है। तो मैंने जितने भी सारे वीडियो डाले हैं वो सब कुछ काम करने के बाद, थोड़ा कुछ काम करने के बाद आपको जैसे शॉर्टकट में पता चले ऐसे दिखाने के लिए करा। तो किसी को शायद लगेगा ये फेक वीडियो है, भैया जिसको भी फेक वीडियो लग रहा है यहीं पर छोड़ के चला जा सकते हैं। तो जिसको भी सही लग रहा है तो वीडियो को पूरा देखिए। ये बैटरी का कनेक्शन मैंने अलग से बनाया है, किसी को दिखाने के नहीं दिखाऊंगा इसलिए। तो इस दोनों बैटरी का लाइन प्लस माइनस, माइनस की तरफ माइनस की लाइन और प्लस में एक प्लस लाइन लगाया हुआ है। बैटरी का जो पैनल होती है, मतलब बैटरी का जो पैनल होती है उसको रिमूव करके ये बनाया है। तो एक दिन बनाना सिखाऊंगा। तो यहाँ पर दिखा देता हूँ चार्ज शॉर्ट आइडेंटिफाई कैसे करना है। देखिए आपके साथ भी हो सकता है, नहीं 99% गारंटी के साथ कह सकता हूँ ये नेटवर्क आईसी का ही प्रॉब्लम हो सकता है। मतलब आप जो देख रहे हैं ना, आपका मोबाइल जो अचानक बंद होना, ये भी सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। 100% ये 99% मतलब नेटवर्क का ऐसी शॉर्ट है, शॉर्ट की वजह से ही डेड हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर शॉर्ट दिखा दिया किस तरह ये करना है, देखना है। इसको मैं रिमूव कर दूँगा और रिमूव करने के बाद सेट में फिटिंग कर दूँगा। और शायद ज़्यादा वीडियो बड़ा नहीं करूँगा क्योंकि मैंने दिखा दिया शॉर्ट और डेट किस तरह रिपेयर होता है। एक दिन आपको ये भी सिखाऊंगा, इसी नेटवर्क आईसी में कम चला सकते हैं इस तरह कुछ। तो थोड़ा बता देता हूँ, ये जो प्लस वाला आईसी में जो प्लस वाला जो वोल्टेज दिखते हैं, मतलब वोल्टेज जो जिस वाले ट्रैक में ढुकती है ना, मतलब आती है, वो जो आईसी के अंदर, आईसी में, बोर्ड में नहीं, आईसी में वो वाला लाइन रिमूव कर देना है ब्लेड से। तो उसके बाद वही आईसी लगाने से आपका नेटवर्क भी आ जाएगा और 4G tower आएगा और 2G थोड़ा नहीं आएगा, 2G एकदम भी नहीं आएगा, प्रॉब्लम होगा। तो आप 4G आराम से चला सकते हैं। इस ऐसे में भी ये आईसी रिमूव कर दीजिए और आईसी लगाने की ज़रूरत भी नहीं है, आपका मोबाइल चलेगा। और अगर वीडियो को अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। थोड़ा मेहनत तो लगता ही है, एक लाइक थोड़ा कम मिलता है तो इसलिए वीडियो भी अपलोड करना छोड़ दिया। तो प्लीज़ प्लीज़ मेरी बात को समझिए और जो रिपेयर करते हैं थोड़ा अच्छी तरह से, कोई भी मोबाइल को काम करने से पहले थोड़ा मोबाइल को अच्छी तरह से आइडेंटिफाई करिए, मतलब अच्छी तरह से चेक करिए, उसके बाद आप काम करिए। ठीक है, thank you, धन्यवाद।